कि मॉर्निंग बात करते हैं जैसा कि कल मैंने बढ़ाय था कि हमारी इस एनलाइस के अंदर वैसे तो डेली वैसिस पर एक तो कंफर्म होती है लेकिन जैसा मैंने कल का था कि कोशिश करूंगा कि एक ट्रेड जो है वो डेली वैसिस पर आपको इस एनलाइस पर जो है वो मिल सके और आप देख सकते हैं कल मैंने यह इई बताया था कि यहां से जो है वो इसको जाने दें उपर क्योंकि निचे की पोजिशन ऐसी है मैंने कल बताया था कि मार्केट सपोर्ट पर नहीं है यह जाएगा यहां तक और यहां से आप सैल कर सकते हैं और आपका टार्गेट जो है वो 26-35 तक हो सकता है कल बेंक होलिडे युएस बेंक होलिडे था इस वजह से ज्यादा मूव तो नहीं हो पाई यहां तक नहीं आया लेकिन फिर भी एक अच्छी खासी मूव हुई है अभी भी मतला है चल रहा है जबकि हो इस जोन से जो है वो बिल्कुल प्रापर रिजแ्क्ट हुआ है अब यहां पर देखें तो आपका से आपका सटब्साइल इंट्री लगती है और जबके एसल जो है वो 69 लग रहा है तक का जोन है अब उपर जो है वो 69 का मतलब 45 सिरफ 45 का एसल है आपका और यहां पर जो है वह आप टार्गेट देख सकते हैं अभी भी तक्रीबन जो है अगर हम काउंट करें तो नेर अबाउट 200 पिप से ज़्यादा की मूव कर चुका सब्सक्राइब और मैं कोशिश करूंगा कि वहां से आपको बाता सकूँ यकिनन यह के मेरे अंदाजें हैं वह अपनी जगह पे हैं लेकिन यह कि जो कंफर्मेशन जहां भी मुझे कंफर्मेशन नदर आएगी मुझे यहां कल कंफर्म था कि यहां से जो है वो रिजेक्ट ह नहीं थी कुछ चीज़ें होती हैं यह सारी बताई है इनको अगर फालो किया जाए तो कोई ऐसा मसला नहीं है कि मार्किट को समझ में ना आए तो यह थी हमारी कल्की एनलाइज और मार्किट की मुमेंट अब देख लेते हैं आज के इंपोर्टेंट एरियाज कि अगर हम ब इसके अंदर किलोज लगे हुए हैं और यह फिलाल शेड़ो बिरेक है तो इससे यही लग रहा है कि मार्किट इन एरियाज में से कहीं से जो है वो बुलिश हो सकती है अब यहां पर जैसा हम पहले भी देखते रहे हैं पिछले जो टाइम में जब यहां मार्किट मूव कर रही थी तो किसी प्रापर एरिया को जो है वो ऐसे सपोर्ट नहीं लिया बैसिकली जो सपोर्ट एरिया है वो यह है चब्विस पच्चिस यह वह सपोर्ट है जो इसको एक बड़े हाई तक भी ले जा सकती है अगर यह ब्रेक ना हुआ और इसको यहां से बुलिश सैट तो और अगर यह ब्रेक होता है तो फिर यह समझे के फिर चब्विस वाला एरिया जो है वो दुबारा मार्किट देख सकती है लेकिन उसके लिए कुछ इस तरह होगा मैं मूमेंट आपको बता रहता हूँ क्योंकि इसने उपर भी ब्रेक किये हुए लेवल तो पॉसिबल यही लग रहा है कि अगर यहां आघ और इसको करता है या फिर यहां से जो यह सपोर्ट बनकि ए तो फिर सेम एयरिया होगा कि जिस तरह यह अगर इससी तरह यह रहा है और इसी तरह यहां तो पुट्यैस पहु करके झाए और अपिर और इसको फो लगा करे कोई लगा के फिर वह जाया तो फिर यहां से जो है ऊसकता है और दूसरा ही जो है तो यह सब्सक्मिर कर सकता है एक से करें लाथ प्र हम आप तरह को हम तुक्सरा यह हो सकता है और कि यहां से उपर तो मुझे नहीं लगता कि यहां से बीच की अरिया से भी बुलिश होता रहा है यहां पर जो यहां पर जैसे बड़े डाइंफ्रेम का तो कोई लेवल नहीं है आप 15 hai उस नहीं होता यह कि करने के लिए यहां पर तकरीबर यלא बतीस से उपर जागया एहां पर आप देखाएंगे इसको बिलुकुल प्रापर टैस्क करके उपर चला गया यहां पर शीड़ो लगाया चला गया और यहां पर ही लगाया लगाने के बाद इसने दुबारह यह थाato आप हम सकते हैं की स्वालत ही है त具 स्त फाण थैस्क पास्व on कि क्या पोजिशन बनाता वैसे यह हमेशा जहीन में रखें कि जिस चे अरिया को मार्कित नीचे सेल होते हुए ब्रेक्ट करके फिर नीचे आए तो वह करीब के जो है वह सपोर्ड एरिया को ले सकता है लेगिन होतब यह एक गर प्रवापर्डाइक करता है तो प्रवापर ट तो यह जो मैंने पोजिशन बताई है आपको यही जो है वो होती हुई नजर आ रही है हां अगर 25 तक आता है और इस एरिया को प्रापर टैस्ट करता है यहां से बुलिश होता है तो इसका यह फर्स टार्गेट होगा और फिर यह एक अगर यहां से अच्छी मूग करता है तो इसके लिए इससे उपर फास्ट निकलना थोड़ा सा मुश्किल होगा लेकिन मार्कीट है क्योंकि यहां लेडी ब्रेक भी है तो सीधा भी निकल सकता है लेकिन अगर आपको यहां से बाय मिलता है तो फर्स्ट यह एरिया क्योंकि रिजिस्टेंस इससे पहले कोई नहीं है जो जहां से मार्कीट रुक सके और तैकिन जो है वो यह एरिया है और यहां से अगर यहां से शेड़ो ब्रेक करता है और इसको अगर शेड़ो लगा देता है या फिर कोई क्लोज भी है छोटा मोटा करके और फिर निकलता है तो फिर यहां से जो है वो जैसे मैंने पहले ब और फिर दुबारा उपर जाए तो अगर ऐसा करता है तो फिर इस एरिया से रिजेक्ट होने के चांसिस होंगे दुबारा से मेरिया तक या फिर नीचे भी जा सकता है क्योंकि इस टैम जैसे मैंने पहले बता है कि अंदाजा यह कंफर्म नहीं कर रही मार्कित करेक्शन जो है वह हो नहीं थी दे की और वी चाल alors यहीं कंफिंदान एलिए यह उसके अगर यह की करेक्शन है दो तो यहां से बुलिश भी हो और एक नहाए याई भी बनाके बना सकता है तो इस तरह आप लेवल टू लेवल मार्कित को फालो करें जैसे कल था कि यहां से अगर हमने सैल करनी है इस एरिया तक तो आप सिंपल है दो सो पिप से किस तरह आप इसको फालो कर सकते हैं फिलार यहीं है कि यहां से सेलिंग मत देखियेगा कि जैसा मैंने बताये कि अगर पॉज़ी सस्था मैंने बताइए इसी पोधिशन बने यहां से सैल हो सकता यह हो सकता है इस वह सकती है वाकि इन एयहरेस मेरे भी मेरे भी मेरे हैं से ऑज गारल ऑपतन अर्या यही हैं बाकि होना क्या है यह तो वाज बेतर बश्यानता है जांते रिखे Vet